Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Bharat is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और एक स्पेशल वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे कि Arzoo kazmi जी और Sajid Tarar साहब ने हमारे प्यारे देश Bharat के बारे में और खासकर प्रधानमंत्री Modi जी के बारे में अपने दिल की बात कही है। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी। तो चलिए इसमें देखते हैं कि इन दोनों ने हमारे Bharat देश के बारे में क्या कहा है। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी से लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहे। और इस वीडियो का फर्स्ट पार्ट हम ऑलरेडी चैनल पे डाल चुके हैं, अगर आपने वो मिस कर दिया तो आप जाके उसे भी जरूर देखें, आपको बहुत मजा आएगा। तो चलिए साथ मिलकर ये वीडियो देखते हैं। जय हिंद, जय Bharat.
खबर है कि अमेरिका के सीईओ जो हैं वो इस वक्त चाइना के दौरे पे हैं। लिस्ट उन्होंने सीक्रेट रखी हुई है, कौन सी है, कौन कौन आया है वहां पे। लेकिन अब जो चाइनीज भाईजान है वो मिन्नतें कर रहे हैं अमेरिकन सीईओ की भी यहाँ से हमें छोड़ के ना जाओ, क्योंकि लोग वहां से भाग रहे हैं मक्खियों की तरह। लेकिन उनकी इकानमी बहुत स्लगिश है। चाइना उतना रिटेलिएट नहीं करेगा जिस तरीके से पहले माजी में करता रहा है। लेकिन इस वक्त जो चीज़ें हैं, डॉक्टर जयशंकर जो थे वो सबसे पहले वो सिंगापुर गए थे और उसके बाद वो आज फिलीपींस के अंदर हैं। बड़ी ज़बरदस्त स्पीच उन्होंने दी, खासकर जो रशिया का, जो रशिया के अंदर अटैक हुआ मास्को पे, उसके ऊपर उन्होंने सिंगापुर से कहा था कि भाई terrorist is a terrorist regardless which language he speaks और नो मोर एक्सक्यूजेस। दर हकीकत उनका इशारा तो सिंगापुर से उन्होंने कहा था, इशारा तो pakistan की तरफ ही था। आज भी उन्होंने वहां से स्टेटमेंट दी है फिलीपींस से, specially the constitution of the sea जो 1982 में लिखा था, और उसको उन्होंने स्पीच के अंदर अपनी जो थी उस पर उन्होंने हवाला दिया है कि सारी पार्टीज को उस पर पाबंद रहना चाहिए। और जो साउथ चाइना सी है जिसके ऊपर चाइना अपना काफ़ी हक समझता है और फिलीपीन का भी काफ़ी पानी जो है वो जो समुद्री उसकी हदूद है उसके ऊपर कब्जा कर रखा है। तो it was a very दो चार चीज़ें इस वक्त आज की जो खबरों में मैं बताना चाहूँगा। एक तो मालदीव के भाईजान जो दाढ़ी वाले हैं वो भी थोड़े नरम हो गए हैं उन्होंने, क्योंकि आज उन्होंने Bharat को, Bharat का कर्जा है काफ़ी और उन्होंने रीस्केड्यूल कराना था, तो वो थोड़े Bharat के भी गीत गा रहे हैं। वो लोग उससे गलत मतलब ले रहे हैं कि शायद ही is is a change of heart. लेकिन जयशंकर साहब निकले हुए हैं। जयशंकर साहब जो सिंगापुर और फिलीपीन जाना दर हकीकत, और फिर उसके बाद Modi जी का भूटान में जाना, ये सारा दर हकीकत is basically to flex the muscle against China. और दूसरा इलेक्शन इलेक्शन हो रहा है। Modi साहब 400 नहीं तो 370-80 सीटें तो जरूर लेंगे, पॉपुलर हैं इस वक्त। Modi साहब का जो जादू है वो सर चढ़ के बोल रहा है Bharat के अंदर। आ, पहले आ, जो मैं देख रहा था उनका, मैं खुद अपनी आंखों से देख कर आया था जब मैं Bharat में था, तो एक वर्ड बड़ा मशहूर था वहां पे, जो स्लोगन था, Modi जी की गारंटी है।
तो अब वो खासकर दूसरा स्लोगन मुझे पता चला है आज कि मोदी जी का परिवार, वो उसे कहते हैं ना कि कांग्रेसी पार्टी जो है वो उनमें एक ही परिवार है, गांधी, वो सारे एक ही परिवार पार्टी के अंदर घुसा हुआ है। तो वो मोदी साहब ने अपना उसका स्लोगन बनाया है कि मेरा कोई परिवार नहीं है, भारतीय लोग मेरे परिवार हैं, मेरी फैमिली है। तो वो ये दो स्लोगन इस वक्त लेट, जो लेटेस्ट है, बच्चे बच्चे के मुंह पर है।
बिल्कुल।
मैंने जो बात चीज देखी थी वहां के हर दूसरे चौक में मोदी जी का वो प्ले कार्ड पड़ा हुआ था, वो उनका वो पूरा पूरा जिस तरह लगता है कि मोदी साहब खुद खड़े में, लोग खड़े वो साथ तस्वीरें बनाते थे। ये देख। और दूसरी मैंने एक बात खास कर नोट की थी, दो चीजें खासकर मैंने नोट की इस दफा, और मेरे साथ जो दोस्त भारतीय थे वो भी देखते थे कि दो चीजें, एक तो अयोध्या मंदिर की वजह से पूरे Bharat के अंदर हमने देखा तो वो जो केसरी झंडे ही झंडे थे, जय श्री राम के जिस तरह वो कहते थे। फिर मेरे कुछ भारतीय दोस्त थे, वो कहते थे जी वो जो जब मंदिर हो रहा था तो उस वक्त गांव गांव शहर शहर में सुबह सुबह लोग निकलते थे, जुलूस निकालते थे जिसमें वो अपने सारे जो हिंदू थे वो गाने गाते थे। तो दूसरा उसमें ये मोदी साहब का देखा कि कोई पांच मिनट नहीं गुजरते सामने मोदी जी की तस्वीर नजर आ जाती किसी ना किसी फॉर्म फॉर्म और शेप में। आ, लेकिन जो ही मैं चंडीगढ़ पहुंचा हूं तो वहां भगवंत मान साहब जो है आम पार्टी वाले, उनकी तस्वीर बिल्कुल उसी तरह सामने आ जाती थी। दिल्ली में थे कि जहां जाते थे तो वहां मोदी जी और साथ अपना आदित्य योगी साहब की तस्वीर फौरन आ जाती थी। तो ये दो, ये दो चीजें मैंने बड़ी इंटरेस्टिंग देखी हैं वहां पे कि एक तो झंडे, और मैं खासकर जो जिस जगह पे गया था, जो मेरा सबसे जो मेरा मैं होम <laughs> समझता हूँ, हिंदू बेल्ट है बिल्कुल इंदौर, वहां पे तो खैर जाहिर है बहुत ज्यादा वो काउ बेल्ट उसको कहते हैं, तो वो, और फिर वहां सराफा बाजार में गया रात को शाम के टाइम, वो जिस तरह आपके फूड स्ट्रीट होती है, दिन में वो सराफा बाजार है, शाम को वो पूरी मार्केट बन जाती है, तो वहां जाके फूड एंजॉय की। तो वहां पे मैंने देखा कि सारी चीजें थी, बल्कि मैंने वहां से एक तस्वीर आपके लिए बना कर लेके आया था इंदौर से, जो खास कर जो देखने वाली थी कि बिल्कुल सड़क से एक साइड पे मंदिर था और सड़क से दूसरी साइड पे मस्जिद थी और कोई मजार भी था, और मैं दोनों के अंदर जाके जगह मैंने वीडियो भी वहां से बनाई थी, तस्वीर मैंने खास कर कहा था कि आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन वहां पे को एग्जिस्टेंस, एक दूसरे को रिलीजियस टॉलरेंस मौजूद है, इसमें कोई शक नहीं है। मैं ये जरूर कहूंगा ये उनके अंदर प्लस चीज है कि वो एक दूसरे को बर्दाश्त करने का उनके अंदर मादा है। और एक बहुत बड़ा कंट्री है, इक्का दुक्का केसेस तो फिर आरजू हर जगह होते हैं। और दूसरा आरजू मैं समझता हूँ हर कौम और हर मजहब के अंदर कुछ परसेंटेज लोगों की होती है जो ट्रबल मेकर होते हैं, they are born trouble maker.
बिल्कुल।
और उसके ऊपर अगर राय बना लेनी कि सभी हिंदू ऐसे हैं, सभी मुसलमान ऐसे हैं, सभी सिख ऐसे हैं, तो that is that will not be fair with them.
बिल्कुल ऐसे ही सर और यकीनन जिस तरह से Bharat आगे गया है हर चीज़ में ख़ास तौर पे पाकिस्तानी तो इकोनॉमी बहुत देखते हैं उनकी तो वो देखकर और हर जगह उनके सीईओज़ जो लगे हुए हैं पूरी दुनिया में वो देख के यकीनन pakistan को कुछ ना कुछ सीखने की ज़रूरत है। अब पता नहीं कब सीखें।
देखिए सीखने हमने उसके अंदर देखें एक तो आज भी जब मैं बात कर रहा था कि हमारे जो माइक्रोसॉफ्ट के नए जो पवन बने हैं वो भी इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से पढ़े हैं।
हाँ। हाँ।
और ये और इसका बुनियाद भी देखें उन्होंने 1950s में रख ली थी। मौलाना आज़ाद, अबुल कलाम आज़ाद उनके पहले एजुकेशन मिनिस्टर थे और नेहरू। अब ये एक दिन में तो नहीं हुआ, लेकिन इस वक्त जो 91 के बाद जो सारा सिलसिला हुआ है उसके साथ साथ आप ये नोट करें कि उनकी नेशनलिज्म ग्रो करता गया है, उनकी डाइवर्सिटी, नेशनलिज्म और एजुकेशन, ये तीन तीन सीक्रेट है उनके पास, तीन सीक्रेट।
हुँ। बिल्कुल।
और ये किसी भी कौम में मैं और और फाइनल में इसमें ये ऐड करूंगा कि जहां एजुकेटेड मिडिल क्लास होगी और वो नेशनलिस्ट होगी, वो कौम तरक्की करेगी, इसमें कोई शक नहीं। और इस वक्त वो Bharat का टाइम है कि मिडिल क्लास जो है, मिडिल क्लास और यूथ एजुकेटेड है, नेशनलिस्ट है। मोदी साहब ने उनको नेशनलिज्म दिया, करप्शन को कंट्रोल करके दिखाया। बहुत जरूरी होता है करप्शन को कंट्रोल करें और लोगों को जो अपनी लीडरशिप है उस पर एतमाद होकर ये हमारे साथ धोखा नहीं करें, तो तभी ये चीजें आगे जाती हैं। That is what it is. लेकिन मैं खुश हूं इस चीज पे, बहुत खुश हूं इस चीज पे, आ, क्योंकि मैं मैंने आ, होली वाले दिन भी स्पीच दी थी तो उसमें स्पीच में मैंने शुरू किया था कि I am son of the East myself, और ईस्ट का राइज करना, Bharat का राइज करना, मैं खुश इसलिए हूं कि जो इन्वेडर्स यहाँ जुल्म करते रहे हैं, जो कॉलोनियलिज्म के जुल्म थे, बल्कि 600 साल का आ, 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 जो एक पीरियड था होलोकॉस्ट, 600 साल का होलोकॉस्ट था हिंदुओं के ऊपर। I am glad they are taking revenge for that. मैं रिवेंज ही समझता हूं इसको कि दुनिया पे तरक्की कर, वो कहते हैं ना कि हमारी तरक्की ही सबसे बड़ा बदला है हमारा, उनकी तरक्की इस वक्त हो रही है।
बिल्कुल।
मैं खुश हूं इस चीज पे, बहुत खुश हूं इस पे। मेरी तरफ से मैं मुबारक देना चाहूंगा उनको और अपने पाकिस्तानी भाइयों को कहूंगा कि लर्न करें उनसे, नफरतों पे कंट्रोल करें, लर्न करें, लर्न करें।
बिल्कुल ऐसे।
आप ही के भाई वो उनको भाई समझे प्लीज, वो आप ही के भाई हैं, आप ही जैसे हैं।
बिल
खुदारा इन चीजों को कंट्रोल करके लर्निंग मोड में जाओ, लर्निंग मोड में जाओ। और लर्न आप तभी जब लर्न आप तभी कर सकते हैं जब आप गुस्से को काम डाउन करें।
ऐसा ही होना चाहिए।
गुस्सा एक ऐसी चीज होती है आरजू, गुस्से में आप लर्न कुछ नहीं कर पाते। और मैं यही चाहूंगा, मैंने आपको कहा था कि I wish मैं मेरा, मेरा बस चले आज लाहौर के अंदर इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की बुनियाद रखूं आज।
सर हमारे यहाँ तो ये हाल है कि बड़े-बड़े पढ़े-लिखे लोगों की वीडियो सामने आती है और जो टीवी चैनल पे भी आते हैं, वो वो कहते हैं जी उनकी अ, मिनिस्टर जो है वो अ, वहाँ कैसे चली गई, सऊदीया कैसे चली गई विज़िट करने, अभी तक उसी पे फँसे।
नहीं वो नहीं आरजू, कौन आरजू उसकी छोड़े नहीं, उसको छोड़े, मैं तो फिर भूल जाता हूँ ना, एचिसन कॉलेज ही देख लें आप।
फिर ये आहद चीमा ही देख लें, ये तालीम की कमी है इनको, मैं फिर क्या करूं? देख के जख्मी तभी होता हूँ ना, अपनी आंखों से देख के।
बिल्कुल ऐसा।
बल्कि मैं वाहिद पाकिस्तानी हूँगा आरजू जो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट में जाके लेक्चर दूंगा। मैं जा रहा हूँ इस समर के अंदर, दोबारा इस समर में जाऊंगा, गर्मियों की छुट्टी, गर्मियों में to deliver speeches in few universities. लेकिन जो मेरे लिए सबसे बड़ा मैटर ऑफ प्राइड होगा इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट में जाकर स्पीच देना। लेकिन ये कि विश आई विश के हमारे बच्चे भी जो हैं गुस्से से गुस्से को गुस्से को चेंज करके लर्निंग पे जाएं, लर्न करें और साइंस को पढ़ें, इंग्लिश और मैथ को पढ़ें, कंप्यूटर सीखें।
ज़बरदस्त। बिल्कुल ऐसा ही ऐसा ही होना चाहिए और हम उम्मीद करते हैं कि कभी ना कभी ऐसा होगा। बहुत शुक्रिया आज आपने जॉइन किया।
My pleasure, Arzu, and once again, happy Holi once again.
Thank you sir.
Thank you so much.
Happy Holi sir. Thank you so much.
Tons of praise. Thank you.
Thank you, thank you.
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo kazmi जी और Sajid Tarar साहब का एनालिसिस, उनका डिस्कशन, उनके पॉजिटिव व्यूज आपको काफी पसंद आए होंगे, जहां पे इन दोनों ने न सिर्फ बात की हमारे प्यारे देश Bharat के बारे में बल्कि चर्चा की भारतीयों के बारे में। जैसे कि हम जानते हैं कि Sajid Tarar साहब अभी कुछ हफ्ते पहले हमारे देश Bharat आए हुए थे और अब वो दोबारा Bharat आने वाले हैं। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी, जहां पे Sajid Tarar साहब ने हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी के लिए भी ये कहा, मोदी है तो गारंटी और मोदी का परिवार। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.